दोबी घाट इस्ति चांग पूरी पाउंधोई नदी के घाट से हटवाया गया 50 साल पुराना अतिकर्मन कुल अतिकर्मन मुक्त छेत्र का शेत्र फल लगबग 1000 वर्क मीटर जिसका बाजार मुल्य लगबग 3 करोड से जादा है अतिकर्मन हटाते समय अतिकर्मन अधिकारी दानिश नक्वी प्रशाद भूरा सिंग प्रजापती आधी लोग शामिल रहे आई आपको दिखाते क्या बोले बियस नेगी अब हम यहां पे यह पूरा गंदा पानी जो है कि पाउंधोई नदी में जाता था तो जीनों पूर्वी यहां पे हमारे मान्या मेर साफ सजीव वालिय शाफ यहां आये थे और अपने नगराइक साफी आये थे और उन्होंने एक भीजान चलायता है यहां पे कि पाउंधोई नदीकी सुफाय का भीजा था जो हमारे निरंतर नगर्निकम चला रहा है आप देख सकते हैं कि जो सामने दिख रहा है यह जोवियों का दानता इसमें पूरी गंड़गी दोनेग वाले के बाद में यह पूरा का पूरा जोई यह पांगोई नभी के अंदर में चले जाता था अब उद्वेंटर्वी दृगाइट थी हमारे यहां के पार्सत परजापती जी की भी अपर सिकायट थी हमारे सामने गड़े हैं कि इसकी एर्या का संदरी करन करा जाएं और ऐसा कुछ विचार किया जाए कि यहां पे जो वी गार्ड की बजाय यहां पे अच्छा सा पार्क याप भाट बन के आए और जो यहां पे खरब जो गंदे दिर्व एसके अंदर में जा रहे थे पॉधोय नदी में जो धुने के बाद में जो गंदा पानी साबनका ये थो बैके उसमें यह उसमें लगाता है, तो इसके लिए आज हमारा श्यामपुरी एरिया में आता है, यहां पर हमने धोवी गाट का जो है जो भी इसमें लगा हुआ था, उसको दो-तीन दिन पहले हमने सुछना जेती थी ति यहां पर जो है अभी जेशिवी चलेगा, और यहां पर किसी भी प इसको पूरी तरगे से नगन निगम ने नेंटर में ले लिया है। सीगरी में पारसंथी से निवेजन करूँगा कि वो यहां पे इसकी चारों तरफ तारबनी करवाएं और जल्दी से जल्दी कोई पस्ताव नगन निगम में या एच्डेक में या स्मार्चिती में भेजें ताकि इस इलागे को सौंदे करन किया जा सके और जो सामने अभी जो पूरी आए पारसंथी को तेना बाद देता हूं थ्यếuंब अइसे में पूर्य ही अधिकम्न सनर कॉढ़ा को आटा ने कलिए इस doğru प्रhã निगम को सुचित क्या जाता है तो हम उसे कान जा आसो कर दो को आई, देन्यम्रा